तो मैं मुसलमानों से एक अपील करना चाहता हूं कि इस तरह का नोटिस जो भी लेकर आए उसको 2009 का वो कानून दिखाइए और चप्पल जूतों से उनका स्वागत कीजिए,
ये गुस्सा मदरसों के सर्वे के खिलाफ है।
चप्पल जूतों से उनका स्वागत कीजिए।
ये क्रोध योगी सरकार के उस एक्शन के खिलाफ है जिसमें मदरसों का हाल जानने के लिए यूपी सरकार ने सर्वे की शुरुआत की है। साजिश रशीदी जैसे मौलानाओं को रंज है कि आखिर सरकार उन मदरसों का हाल जानने की कोशिश क्यों कर रही है जहां हजारों बच्चे पढ़ते हैं। इन्हें रंज है कि आखिर यूपी की सरकार हजारों बच्चों के भविष्य को लेकर फिक्रमंद क्यों है। इन्हें फिक्र नहीं कि मदरसों में मासूमों को क्या पढ़ाया जाता है। इन्हें फिक्र सिर्फ इस बात की है कि आखिर मदरसों के नाम पर चलने वाली दुकानों को लेकर सरकार एक्शन में क्यों है।
तो मैं मुसलमानों से एक अपील करना चाहता हूं कि इस तरह का नोटिस जो भी लेकर आए उसको 2009 का वो कानून दिखाइए और चप्पल जूतों से उनका स्वागत कीजिए। सरकार से हमारा क्या लेना देना, हमें कुरान पढ़ाना है, उसमें हमें हदीस पढ़ानी है, उसमें हमें इमाम पैदा करने हैं, कुरान पढ़ाने वाला हाफिज पैदा करने वाला, हदीस पढ़ाने वाला मौलवी पैदा करना है। हम क्यों लेंगे सरकार से?
यूपी सरकार के फैसले को अपने खास चश्मे से देखने के बजाय अगर मौलाना जमीनी हकीकत देखते तो फैसले का विरोध करने के बजाय उसका समर्थन करते। सर्वे के पहले ही दिन सरकारी टीम जब बुलंदशहर के मदरसे पहुंची तो अजब गजब नजारा दिखा। बुलंदशहर में ताजपुर में मदरसे में पढ़ाई नहीं, भूत प्रेत का इलाज हो रहा है। गैर मान्यता प्राप्त इस मदरसे का संचालक बच्चों को पढ़ा नहीं रहा था, महिलाओं से भूत प्रेत उतार रहा था।
हमारे बच्चे को कोई परेशानी है, हम किसी डॉक्टर के यहाँ जाते हैं, वो कहता है कि 1000 रुपये फ़ीस के दे दीजिएगा और इसके माइंड में दिक्कत है, इसकी एक MRI करा लीजिएगा, CT scan करा लीजिएगा, 10-20 हज़ार रुपये वहाँ लग जाते हैं। ठीक है, हम यहाँ पे आते हैं बस सिर्फ अपने बच्चों को दिखाने के लिए।
बड़े शहरों में बैठे साजिश रशीदी जैसे मौलाना को बुलंदशहर का यह मदरसा नहीं दिखता। मौलाना को नहीं दिखता कि कैसे यहाँ पढ़ाई के नाम पर 95 बच्चों का भविष्य तबाह किया जा रहा है।
कि ये शासन स्तर से एक सर्वे का कार्यक्रम बनाया गया है कि जो भी हर जनपद में गैर मान्यता प्राप्त, मतलब रजिस्ट्रेशन जिनका नहीं है वैसे मदरसों हैं, उनका सर्वे कराया जा रहा है। तो उसके एक प्रारूप डेवलप किए गए हैं जिसमें 12 बिंदु हैं। उन 12 बिंदुओं के संबंध में यहाँ पे आकर के यहाँ के संचालक से वार्ता की गई है।
बुलंदशहर का यह मदरसा 30 साल से चल रहा था। सोचिए इन 30 सालों में मदरसे में मासूमों को कैसी शिक्षा मिली होगी। अब यूपी के हमीरपुर के इस मदरसे को भी देखिए। साल 2010 से यह मदरसा बगैर रजिस्ट्रेशन चल रहा था। मदरसे में पढ़ने वाले 90 बच्चों के लिए यहाँ कोई पुख्ता इंतजाम नहीं दिखा। सर्वे करने गई टीम ने जब मदरसा संचालकों से सवाल पूछे तो मदरसा चलाने वालों के पास कोई पुख्ता जवाब नहीं था।
किस तरह की जांच हो रही है क्या?
जो कहीं से भी एफिलिएटेड नहीं है, ना तो कहीं भी बोर्ड से मान्यता प्राप्त है, ना CBSE से है या फिर मदरसा शिक्षा परिषद से, कहीं से भी मान्यता प्राप्त नहीं है, ऐसे मदरसों की आज जाँच थी।
अब आपको अलीगढ़ का हाल भी दिखाते हैं। यहाँ अधिकारियों की टीम दो मदरसों में पहुंची तो नतीजे हैरान करने वाले थे। अलीगढ़ में सर्वे विभाग की टीम जिन दो मदरसों में पहुंची वो दोनों मदरसे बगैर मान्यता के चल रहे थे। दोनों मदरसों में करीब 350 छात्रों को पढ़ाया जा रहा था।
संचालक हैं, इनके द्वारा बताया गया है कि 300 बच्चे लगभग यहाँ पढ़ते हैं और ये बच्चे किसी अन्य विद्यालय में रजिस्टर्ड नहीं है, ऐसा बताया गया है बच्चों के द्वारा।
यानी पहले दिन जिन मदरसों का सर्वे हुआ वो मदरसे सर्वे में फेल रहे। जमीन से दूर बैठे मौलाना साजिश रशीदी को ये नहीं दिखता, मौलाना रशीदी को नहीं दिखता कि कैसे मदरसे के नाम पर मासूम बच्चों का भविष्य तबाह किया जा रहा है। काश मौलाना साजिश रशीदी जैसे लोग अपना खास चश्मा उतारते, काश ये लोग सरकार के फैसलों को तर्कों से तौलते।